दोस्तों, मंगलवार की रात सिर्फ दो लौंग यहाँ जला दें, बड़े से बड़ा दुश्मन भी आपके सामने घुटने टेक देगा। साथ ही साथ आपके जीवन की सभी परेशानियाँ हो जाएंगी खत्म और भगवान बजरंगबली का सदैव आपके ऊपर रहेगा आशीर्वाद। जी हाँ दोस्तों, आइए बात करते हैं मंगलवार से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण उपायों के बारे में। दोस्तों, सनातन धर्म में लौंग को बहुत ही पवित्र माना गया है। पूजा पाठ आदि के चीज़ों में लौंग का विशेष महत्व होता है। लौंग का प्रयोग स्वाद और स्वास्थ्य दोनों के लिए फायदेमंद होने के साथ साथ ज्योतिषी उपायों में भी कारगर माना गया है। लौंग के प्रयोग पूजा के अलावा तंत्र मंत्र में भी किया जाता है, क्योंकि इसे ऊर्जा का वाहक माना गया है। अपनी किस्मत को बदलने और अपने सपनों को पूरा करने के लिए आप भी चाहें तो लौंग के प्रचलित टोटके और उपाय आजमा सकते हैं। वैसे तो आपको स्पष्ट कर दें कि उन इन उपायों का कोई भी वैज्ञानिक आधार नहीं है। ये वो उपाय हैं जिन्हें परंपराओं में आजमाते आ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, लौंग का सबसे पहला उपाय, घर से आप नकारात्मक ऊर्जा को कैसे दूर करें और घर में लाएं कैसे सुख शांति और समृद्धि। जी हाँ दोस्तों, उसके लिए आप घर से नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि आपको अपने घर में सकारात्मक यानी कि ऊर्जा का प्रवेश करवाना और नकारात्मक ऊर्जा को अपने घर में नहीं होने देना। इसके लिए आप लौंग का यह आसान सा उपाय आजमा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको मंगलवार की रात पाँच लौंग और साथ ही तीन कपूर और तीन बड़ी इलायची और दो लौंग आप ले लें। जी हाँ, और जब इनको अग्नि में आप यानी कि जला दें और जब इसकी लपटें उठने लगे तो इसे आप क्या करें कि सभी कमरों में घुमाएं, यानी कि दो लौंग भी आप शामिल कर दें और इसे जला लें। और इसकी लपटें जब जले तो पूरे कमरे में, प्रत्येक घर के पूरे कमरे में आप इसे दिखाएं और इसे घुमाएं। इसके बाद पूरी तरह से जब जल जाए तो इसकी जलने के बाद इसकी राख को मुख्य द्वार पर आप फैला दें, यानी डाल दें। चाहे तो आप राख को जल में मिलाकर मुख्य द्वार पर छींटे मार सकते हैं। इससे घर में मौजूद नकारात्मक ऊर्जा का नाश होगा। घर के मुख्य द्वार पर सकारात्मक ऊर्जा भरमार रहेगी और आपके घर में सदैव सकारात्मक ऊर्जा का वास रहेगा। और साथ ही साथ जिन लोगों की कुंडली में राहु की स्थिति, राहु केतु की स्थिति अनुकूल नहीं है और इनकी दशा में परेशानी हो रही है तो मंगलवार के दिन लौंग का दान अवश्य करना चाहिए। इससे राहु केतु की स्थिति अच्छी रहती है। अगर कोई दान न लेना चाहे तो आप मंगलवार के दिन इसे शिवलिंग पर अर्पित कर दें। जी हाँ दोस्तों, इस उपाय को आप ग्यारह मंगलवार तक करेंगे तो राहु और केतु का बुरा प्रभाव समाप्त हो जाएगा। घर में खुशहाली और आनंद के लिए लौंग का पौधा भी आप मंगलवार के दिन जरूर लगा सकते हैं। लौंग की कुछ कलियां अगर आप मंगलवार के दिन आप अपने पास रखते हैं जेब में तो फायदा होगा। और साथ ही साथ आपको किसी ने अगर पैसे उधार ले और वह नहीं दे रहा, लौटाने में आनाकानी कर रहा है, तो उससे विवाद करने की बजाय लौंग का यह एक आसान सा उपाय आजमा सकते हैं, जिससे आपका धन आपको जल्दी मिल जाएगा। आपको करना क्या है, आपको मंगलवार की रात कपूर जलाकर 21 लौंग से भगवान बजरंगबली का ध्यान करते हुए आह्वान करें।
कपूर के साथ साथ दो लौंग भी जला लें, यानी कि आप भगवान बजरंगबली का हवन करें, साथ ही साथ भगवान बजरंगबली से प्रार्थना करें और जिसे आपने पैसा उधार दिया है वह आपको जल्द वापस यानी कि मिल जाए। जी हाँ दोस्तों, इस प्रकार हवन करने से और भगवान बजरंगबली का स्मरण करने से आपको जल्द वो उधार दिया हुआ पैसा यानी कि वापस मिल जाएगा। मान लीजिए अगर आप मान लीजिए अगर आपका कोई कार्य पूरा नहीं हो रहा तो आप इस उपाय को आजमा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप किसी ज़रूरी काम में जा रहे हैं तो घर से निकलते समय दो लौंग आप अपने मुख में रख लें। यकीन मानिए जब आप इंटरव्यू देने जाएंगे वहाँ लौंग के अवशेषों को मुंह से फेंक दें और अपने इष्ट देव का स्मरण करें। साथ ही बजरंग बली का स्मरण जरूर करें। इंटरव्यू के लिए जाएं और मन ही मन भगवान बजरंग बली का स्मरण करें। दोस्तों, तंत्र शास्त्र के अनुसार इस उपाय को आपको यानी कि कार्य इस उपाय को करने से सफलता कार्य में मिलती है। जो आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं उस इंटरव्यू में आपको सफलता प्राप्त होगी। साथ ही साथ आपको जो आर्थिक समस्या है, धन से संबंधित समस्या, वो भी समस्याएं, कोई भी परेशानी दूर हो जाएगी। आपकी स्थिति अच्छी नहीं चल रही या फिर आपको लगता है कि धन नहीं आ रहे हैं तो पांच लौंग को आप साबुत कलियां ले लें और इन पांच लौंग को आप क्या करें कि माला बना लें और साथ ही लाल धागे में आप माला बनाने के बाद आप इसे माला को लाल कपड़े में बांधकर किसी भी आप पास के हनुमान मंदिर में रख दीजिएगा। दोस्तों, ऐसा करने से जल्द से जल्द आपकी आर्थिक समस्याएं दूर हो जाएंगी और घर में बरकत होने लगेगी। धन संबंधित परेशानियां नहीं रहेंगी, दूर हो जाएंगी। दोस्तों, अगर दुश्मनों से परेशानी है या फिर शत्रु बार बार परेशान कर रहा है, आज हम बात करेंगे शत्रु से मुक्ति पाने के लिए। शत्रु जो आपके सामने घुटने टेक दे तो आपको एक छोटा सा उपाय करना है। आपको क्या करना है कि आपको दो लौंग लेना है और रात्र में, मंगलवार की रात्रि आपको किसी भी दो राहे पर चले जाना है। दो राहे पर यानी जाकर जहां पर दो रास्ता फूटता हो वहां पर चले जाइए और दोनों लौंग को आप दुश्मनों का नाम लेते हुए वो लौंग फेंक दें और सीधे वापस चले आएँ। यकीन मानिए आपको विशेष लाभ होगा। दोस्तों, अगर शत्रु से बहुत ज़्यादा परेशान है, शत्रुओं से मुक्ति चाहते हैं तो क्या करेंगे आप? एक आसान सा उपाय जरूर करें लौंग का। आप दो लौंग ले लीजिए। लौंग को क्या करें कि आप एक कपूर की टिकिया और दो लौंग ले लें और इसे जला लें और इसे जलाने के बाद इसकी जो राख है उस यानी कि पूरे घर में पहले दिखाएं, यानी कि घर में दिखाएं और इसकी जो राख है वो आपको राख को आप ले जाकर आप हनुमान जी के मंदिर के मुख्य द्वार पर आप दुश्मनों का नाम लेते हुए डाल दें। यकीन मानिए विशेष लाभ होगा या फिर आपके दुश्मनों से छुटकारा मिलेगा। शत्रुओं से मुक्ति पाने के लिए एक आसान सा उपाय और करें। आपको क्या करें कि दो लौंग ले ले, एक कपूर की टिकिया और दो इलायची ले ले और इसे जला ले अपने घर में। और दुश्मन या फिर आप चाहें तो जितने आपके शत्रु हों, जितने भी आपके दुश्मन हों, उतने ही लौंग ले लीजिए और इसे कपूर के साथ आप जलाकर आप हनुमान जी से मनोकामना बोलें और फिर इस राख को अपने मुख्य द्वार पर आप फेंक दीजिएगा। यकीन मानिए आपको विशेष लाभ होगा और आपको इनके शत्रुओं से पीड़ाएं मुक्ति मिलेंगी। या फिर आप चाहें तो हनुमान जी के मंदिर में शत्रुओं को नाम लेकर दो लौंग और कपूर की टिकिया और इलायची जला दें तो शत्रुओं से मुक्ति प्राप्त होगी और शत्रु पीड़ाओं से आपको कभी भी कष्ट नहीं होगा, दुश्मन आपके सामने घुटने टेक देगा। तो दोस्तों ये छोटे छोटे उपाय जरूर करिएगा। दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय बजरंगबली।